Hello students, welcome to upciss O level series का लेक्चर नंबर 43 है और अभी तक हम पिछले वीडियोस में O level M two R five का जो सिलेबस है ये पूरा कंप्लीट कर चुके हैं। इसमें जितने भी चैप्टर हैं इन सभी को हमने प्रैक्टिकल और थ्योरी बेस पर देख लिया है और इसके हमने नोट्स भी प्रोवाइड कर दिए थे upcissyoutube.com पर। तो ये सारी चीज़ें आपको पता है, ये सब हम पूरा कंप्लीट कर चुके हैं। तो यहाँ पर आज हम इस वीडियो में O level M two R five का जो प्रीवियस ईयर एग्जाम पेपर है यानी कि january 2021 का, उसको पूरा सॉल्व करेंगे। उसमें पार्ट वन जो आपका है और जो पार्ट टू है दोनों को हम सॉल्व करेंगे। पार्ट टू में जो descriptive question है उनके आंसर आपको पीडीएफ फॉर्म में प्रोवाइड करेंगे और इसी के साथ में हम 20 प्लस डिस्क्रिप्टिव इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखेंगे, तो यहाँ पर इसके आंसर भी आपको हम प्रोवाइड करेंगे। तो कुल मिला के यहाँ पर आज हम इस वीडियो में 20 plus descriptive important question plus यहाँ पर प्रीवियस ईयर यानी january 2021 का जो पेपर था उसको पार्ट वन और पार्ट टू दोनों सॉल्व करेंगे और सारा कुछ जो है आपको पीडीएफ फॉर्म में प्रोवाइड भी करेंगे। तो यहाँ पर चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर हम गेस्ट पेपर डाउनलोड कर लेते हैं। गेस्ट पेपर यानी कि जहाँ पर हमने कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दिए हैं, तो यहाँ पर हम अपना नेट ऑन करते हैं और जैसा कि यहाँ पर आपको पता है आपको upcissyoutube.com इस वेबसाइट पर जाना है। फिर यहाँ पर आपको नोट्स में जाना है। नोट्स में जाने के बाद O level study material open करना है। फिर यहाँ पर एम वन आर फाइव से रिलेटेड गेस्ट पेपर हम प्रोवाइड कर चुके हैं सारी चीज़ें। यहाँ पर एम टू आर फाइव की बात करें तो ये यहाँ पर एम टू आर फाइव का आपको गेस्ट पेपर मिल जाएगा, यहाँ से आप इसे डाउनलोड कर लें। ठीक है, तो ये डाउनलोड हो रहा है और साथ ही साथ यहाँ पर हम O level का जो previous year paper है उसे भी डाउनलोड कर लेते हैं ऑफिशियल वेबसाइट से। तो यहाँ पर आपको टाइप करना है O level M two R five previous year paper और एंटर करना है। यहाँ पर सबसे पहले आपको वेबसाइट मिल जाएगी nielit dot G O V dot in, ये इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है और यहीं से आपको ओल्ड क्वेश्चन पेपर जो है डाउनलोड कर लेने हैं। तो इसे हम ओपन करते हैं। यहाँ पर आपको मिल जाएगा january 2021 का। तो यहाँ पर इसको हम व्यू करते हैं और उसके बाद यहाँ पर आपको देखिए आर फोर यानी कि जो पुराना सिलेबस O level का था उसके अकॉर्डिंग और या फिर जो नया सिलेबस है आप आर फोर है या आर फाइव है वो आप देख लें। तो फिलहाल यहाँ पर हम बात करते हैं एम टू आर फाइव की। तो देखिए यहाँ पर ये M two R five web designing and publishing, यहाँ पर देखिए ये एम वन लिखा है, ये लिखना भूल गए, यहाँ पर ये इनकी मिस्टेक है, यहाँ पर एम टू होगा। ठीक है, यहाँ पर होगा एम टू क्योंकि एम वन वाला तो आपका ये I T tools and network basics. ठीक है, यहाँ पर M two R five web designing and publishing. तो यहाँ पर फिलहाल यहाँ पर हम इसे डाउनलोड करते हैं web designing एंड पब्लिशिंग, ये यहाँ पर ओपन हो रहा है और फिर उसके बाद यहाँ से आप इसे डाउनलोड कर लें। तो यहाँ पर इसको हम डेस्कटॉप पर ही डाउनलोड कर लेते हैं। ये डाउनलोड हो गया। तो यहाँ पर हमने पेपर जो था प्रीवियस ईयर का और यहाँ पर जो गेस्ट पेपर था दोनों हमने डाउनलोड कर लिए हैं। चलिए तो यहाँ पर अब सबसे पहले पेपर को सॉल्व करते हैं, फिर उसके बाद आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी हम प्रोवाइड करेंगे। ठीक है, एम टू आर फाइव और जो गेस्ट पेपर है उसे भी हम यहाँ पर रख लेते हैं डेस्कटॉप पर ही। तो यहाँ पर ये एम टू आर फाइव का ओरिजिनल पेपर है, इसी तरह से आपको वहाँ पर भी मिलता है और इसमें आप देख लें यहाँ पर जितने भी इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं इन सभी को आप पढ़ लें। ठीक है, यहाँ पर देखिए इसमें एक नोट दिया गया है। नोट में बताया गया है कि यहाँ पर हिंदी संस्करण में अगर कोई गलती पाई जाती है तो उस कंडीशन में अंग्रेजी यानी कि जो इंग्लिश है वही मान्य होगा, जो इंग्लिश में क्वेश्चन दिए गए हैं। एक्चुअली ये लोग क्या करते हैं कि क्वेश्चन जो होता है वो इंग्लिश में टाइप करते हैं और फिर उसके बाद उसे ट्रांसलेटर की मदद से हिंदी में कन्वर्ट करते हैं। तो कभी-कभी क्या होता है कि इंग्लिश में अगर क्वेश्चन वही होता है तो उसका जो मतलब होता है वो कुछ और होता है, उसका आंसर कुछ और होता है, और वही अगर हम हिंदी में ट्रांसलेट करते हैं तो कुछ क्वेश्चन में ऐसा होता है कि सेम क्वेश्चन सेम है, बस ट्रांसलेट करने पर उसका अर्थ जो है वो बदल जाता है। ठीक है, तो ये चीज़ होती है।
तो यहाँ पर आप ध्यान दें कि क्वेश्चन जो है वो इंग्लिश में पढ़ें, इंग्लिश में ना समझ में आए तो उसको आप हिंदी में भी पढ़ें, मतलब हिंदी की भी हेल्प लें। और बाकी सॉल्व तो आप अगर आपने हिंदी मीडियम सेलेक्ट कर रखा है उसमें ऑप्शन हिंदी सेलेक्ट किया होगा तो हिंदी में पेपर सॉल्व करेंगे, इंग्लिश सेलेक्ट किया होगा तो आप उसको इंग्लिश में पेपर सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर आगे बढ़ते हैं और पेपर को सॉल्व करते हैं। तो आपका जो ऑब्जेक्टिव यानी पार्ट वन जो है इसमें हिंदी इंग्लिश का कोई मतलब ही नहीं है, क्योंकि इसमें तो ओ एम आर आपको फिल करनी होती है। हिंदी इंग्लिश का मतलब तो आपका वहाँ पर स्टार्ट होता है पार्ट टू में, ठीक है। फिलहाल यहाँ पर आपका पहला क्वेश्चन है 1.1, इसमें पूछा जा रहा है tag is use to mark a beginning of paragraph, यानी कि हम पैराग्राफ अगर स्टार्ट करना चाहते हैं तो कौन सा टैग यूज करेंगे। तो सबसे आसान क्वेश्चन है पी, यानी कि पैराग्राफ टैग हो गया। फिर उसके बाद यहाँ पर अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, question number two. Question number two में यहाँ पर पूछा जा रहा है create H T M L tag for the largest heading, यानी कि अगर सबसे बड़ी हेडिंग बनानी है तो इसमें से आप कौन सा यूज करेंगे, हेड एच सिक्स या हेडिंग या फिर एच वन। तो आपको पता चल गया होगा इसका आंसर होगा एच वन, क्योंकि एच वन जो है ये सबसे बड़ी हेडिंग बनती है। फिर एच टू एच थ्री जैसे जैसे आप नीचे जाएंगे हेडिंग छोटी होती चली जाएगी। फिर उसके बाद तीसरा क्वेश्चन यहाँ पर है निम्नलिखित में से कौन सा एक कंटेनर है, यानी कि एक कंटेनर एलिमेंट के बारे में पूछ रहा है। तो आपको पता है कि जो आपके एलिमेंट होते हैं वो दो प्रकार के होते हैं, एक होता है कंटेनर एलिमेंट और दूसरा होता है एम्प्टी एलिमेंट, ठीक है। तो कंटेनर एलिमेंट में वो टैग आते हैं जो आपके पेयर टैग होते हैं, यानी कि ओपन भी होते हैं और क्लोज भी होते हैं, फॉरवर्ड स्लैश के साथ में आपको याद होगा, ठीक है। और जो एम्प्टी एलिमेंट आते हैं वो सिर्फ ओपन ही होते हैं हम कह सकते हैं, यानी एम्प्टी होते हैं वो क्लोज नहीं होते। जैसे इनपुट हो गया आपका, इनपुट क्लोज नहीं होता। इसी तरह से आपका होता है आईएमजी, ठीक है, आईएमजी इमेज जब लगाते हैं, लिंक होता है जिससे हम एक्सटर्नल सीएसएस जोड़ते हैं, बीआर होता है, एचआर होता है, ये सब एम्प्टी एलिमेंट होते हैं। लेकिन यहाँ पर कंटेनर के बारे में पूछा जा रहा है तो आपका सेलेक्ट जो है ये भी कंटेनर है, इसको भी ओपन और क्लोज करना होता है और बॉडी को भी ओपन एंड क्लोज करना होता है। तो इसका आंसर आपका हो जाएगा डी वाला, यानी ए और बी दोनों सही हैं। फिर उसके बाद आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 1.4। फिर अगला क्वेश्चन, यह विशेषता जो वर्तमान दस्तावेज और H R F E D U R L के बीच संबंध परिभाषित करती है, तो इसका आंसर आपका हो जाएगा आर ई एल, यानी कि रिलेटेड टू स्टाइल शीट या फिर related to JavaScript file, JavaScript text. यहाँ पर रिलेटेड टू का इस्तेमाल हम करते हैं जब हम एच आर ई एफ का यूज करते हैं, तो यहाँ पर आपका रिलेटेड टू हो जाएगा, ठीक है। फिर उसके बाद अगला क्वेश्चन 1.5 की तरफ बढ़ते हैं। उसके बाद यहाँ पर पूछ रहा है कि डी टी टैग को हमारे वेब पेज की एकल यानी कि सिंगल लाइन को शामिल करने के लिए लिखा जाता है, लेकिन डी डी टैग एक स्वीकार करता है। तो यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा पूर्ण पैराग्राफ, यानी कि पूरा पैराग्राफ। होता क्या है तो आपको याद होगा हमने पढ़ाया था इसको प्रैक्टिकली। डी टी में क्या होता है, ये डेफिनेशन टर्म होती है जिससे हम डिफाइन कर सकते हैं, ठीक है, किसी भी चीज़ को। जैसे हमने डी टी में डिफाइन कर दिया, डी टी टैग लगाया और उसमें हमने बता दिया कि कोर्स यानी कि अवर कोर्सेस, और फिर उसके बाद डी डी में हम अपने कोर्सेज दे सकते हैं, यानी ये बिल्कुल उसी तरह से होता है जिस जिस तरह से ओ एल और यू एल होता है। लेकिन ओ एल और यू एल में आपको पता है ऑर्डर में वन टू थ्री और यू एल में अनऑर्डर लिस्ट में आपके बुलेट्स आते हैं, लेकिन डी टी और डी डी में इसमें बुलेट्स वगैरह नहीं आते। लेकिन यहाँ पर ये आपके डी टी जो मेन होता है और डी डी यानी जो हम उसको डिफाइन करते हैं, तो आपको पता होगा ये हमने प्रैक्टिकली बताया है। तो डी डी में हम एक पूरा पैराग्राफ लिख सकते हैं, ठीक है, मतलब इसमें हम वर्ड तो लिख ही सकते हैं लेकिन हम एक पूरा पैराग्राफ लिख सकते हैं, तो ये आपका आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं वन तो 1.6 यहाँ पर है कैरेक्टर इनकोडिंग क्या होती है। कैरेक्टर इनकोडिंग यानी कि कोई भी कैरेक्टर या डॉक्यूमेंट जब इनकोडिंग होती है, उसकी इनकोडिंग का मतलब वो कन्वर्ट होता है, तो वो उसको हम क्या बोलते हैं। तो एक प्रणाली जिसमें एक कोड होता है जो डेटा को प्रसारित करने के लिए प्रत्येक वर्ड को एक पद्धति यानी कि एक प्रोटोकॉल, एक सिंटैक्स, एक नियम के तहत उसे क्रमबद्ध करता है, यानी कि उसका एक क्रम अरेंज करता है, ठीक है, मैनेज करता है, तो उसी को बोलते हैं कैरेक्टर इनकोडिंग। तो इसका आंसर आपका हो जाएगा सी आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है एचटीएमएल का पूरा नाम क्या है, तो ये आपको अच्छे से पता है, एचटीएमएल यानी कि hyper text markup language, hyper text markup language इसका आंसर हो जाएगा, जो कि आपको अच्छे से पता है। 1.8 यहाँ पर पूछा जा रहा है कि बेस यूआरएल को स्थापित करने के लिए एक बेहतर अप्रोच है। बेस यूआरएल क्या होता है ये भी हमने प्रैक्टिकली आपको बताया है। बेस यूआरएल यानी कि अगर हम अपने वेब पेज में, ठीक है, अपने वेब पेज में कई सारी इमेजेस या कई सारे ऐसा कंटेंट उठा रहे हैं जो किसी एक पर्टिकुलर यूआरएल पर है और वो हम बार बार पूरे एड्रेस में यूज़ नहीं करना चाहते, तो एक बेस यूआरएल बना देते हैं। फिर उसके बाद सिर्फ फाइल का नेम हम यूज़ करते हैं किसी भी इमेज या किसी भी लिंक में, और वो वहाँ से बेस एक बना लेता है। तो वही चीज़ पूछ रहा है कि ये करने के लिए हमें क्या करना है, तो इसका आंसर हो जाएगा बेस एलिमेंट, ठीक है। ये काम हम बेस एलिमेंट का यूज करके कर सकते हैं, ठीक है। बेस एलिमेंट ये हमने प्रैक्टिकली बताया है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर वन एक नई लिस्ट आइटम बनाने तथा एक हाइपर लिंक को शामिल करने के लिए प्रयोग किया जाने वाला टैग एलआई होता है। एलआई में आप एक लिस्ट बना के उसके ऊपर जो है एंकर टैग यानी कि ए टैग लगा सकते हैं। हालांकि लगा तो हम सभी पर सकते हैं, लेकिन ज़्यादातर इस काम को करने के लिए एलआई टैग का ही इस्तेमाल किया जाता है, इसलिए इसका आंसर हो जाएगा ए, ठीक है, यानी कि एल I tag. फिर उसके बाद अगला क्वेश्चन है, ग्राफिक का कोई भाग जो दूसरे हॉट जोन में शामिल नहीं किया गया है यानी उसको क्या कहा जाता है, ठीक है, उसे क्या माना जाता है। तो यहाँ पर आपका हो जाएगा डिफॉल्ट, क्योंकि यहाँ पर रेक्ट यानी रेक्टेंगल होता है, पॉइंट होता है, पॉलीगॉन जो कि इस तरह से बनता है, ठीक है, स्टार के शेप में, लेकिन डिफॉल्ट जो है ये यहाँ पर ग्राफिक से रिलेटेड नहीं है, तो इसका आंसर हो जाएगा वन पॉइंट टेन। फिर उसके बाद आगे बढ़ते हैं यहाँ पर, आ, फिर उसके बाद ट्रू फॉल्स की बारी है। तो ट्रू फॉल्स में यहाँ पर जितने भी क्वेश्चन है सारे के सारे सी एस एस से पूछे गए हैं। तो यहाँ पर सी एस एस का पूर्ण रूप क्या है आपको पता है, कैस्केडिंग स्टाइल शीट होता है, तो ये आपका हो जाएगा ट्रू। फिर सी एस एस का प्रयोग किसी भी प्रकार के एक्स एम एल दस्तावेज के साथ कर सकते हैं, ट्रू है क्योंकि हम कर सकते हैं। एक C S S rule set में एक सेलेक्टर और एक डिक्लेरेशन ब्लॉक होता है, ये भी ट्रू है क्योंकि सेलेक्टर का मतलब क्या होता है, I D selector या क्लास सेलेक्टर, ठीक है। तो सी एस एस में हम क्या करते हैं, कोई भी क्लास सेलेक्टर बना के उसका एक ब्लॉक डिक्लेरेशन होता है, उसके अंदर हम कोई भी डिक्लेरेशन करेंगे तो इस तरह से करली ब्रैकेट ओपन और क्लोज करेंगे तो वो एक ब्लॉक डिक्लेरेशन बनता है, कोई भी सेलेक्टर हो, चाहे आईडी सेलेक्टर हो या कोई भी, ठीक है। तो आपको पता है तीनों यहाँ पर ट्रू हो जाएंगे। फिर उसके बाद 2.4 CSS element selector CSS में सेलेक्टर का प्रकार है, यानी कि यहाँ पर अगर हम बात करें CSS element selector is type of selector in CSS, यानी कि जो एलिमेंट सेलेक्टर होता है, एलिमेंट यानी कि टैग, ठीक है। तो जैसे हम क्या करते हैं, टैग से किसी भी चीज़ को सेलेक्ट करते हैं, जैसे हमने बाय डिफॉल्ट पैराग्राफ के लिए यहाँ पर हमने डॉट नहीं लगाया, ठीक है, डॉट नहीं लगाया, सीधे लिखा यहाँ पर हमने पी, और पी के बाद यहाँ पर हमने ब्लॉक डिक्लेरेशन किया और पी का जो बैकग्राउंड कलर है या फॉन्ट साइज है, कोई भी यहाँ पर हमने सीएसएस की प्रॉपर्टी सेट कर दी, तो ये पी के लिए क्या हो गया, डिफॉल्ट रूप से सेट हो गया, ठीक है। पूरे डॉक्यूमेंट में जहाँ भी पी होगा उन सब पर ये प्रॉपर्टी अप्लाई हो जाएंगी। तो ये जो पी है ये क्या है, आपको पता है सेलेक्टर है। किस टाइप का सेलेक्टर है, तो ये एलिमेंट सेलेक्टर है या फिर हम इसको टैग सेलेक्टर कह सकते हैं, एलिमेंट सेलेक्टर होता है। तो वही चीज़ पूछ रहे हैं यहाँ पर, वही चीज़ पूछा जा रहा है कि element selector is a type of selector in CSS. हाँ, तो ये एक प्रकार का सेलेक्टर ही है, वही चीज़ पूछा जा रहा है। तो यहाँ पर ये आपका हो जाएगा ट्रू। फिर उसके बाद अगला क्वेश्चन, यूनिवर्सल सेलेक्टर को वाइल्ड कार्ड कैरेक्टर के रूप में कभी प्रयोग नहीं किया जा सकता, तो ये आपका गलत हो जाएगा, क्योंकि हम जो आपका यूनिवर्सल सेलेक्टर होता है, यूनिवर्सल सेलेक्टर यानी कि अगर हम कोई भी ऐसी प्रॉपर्टी, ऐसी वैल्यू है जिन्हें हम पूरे डॉक्यूमेंट पेज पर अप्लाई करना चाहते हैं तो हम यूनिवर्सल सेलेक्टर का यूज करते हैं, यानी स्टार का साइन यूज करते हैं। तो यहाँ पर ये वाइल्ड कैरेक्टर होता है, स्टार के साइन को वाइल्ड कैरेक्टर बोला जाता है, तो इसी का यूज करके हम यूनिवर्सल सेलेक्टर को अप्लाई करते हैं। लेकिन यहाँ पर, यहाँ पर यह कह रहा है कि नहीं किया जाता, तो ये आपका फॉल्स हो जाएगा क्योंकि किया जाता है, ठीक है, तो ये फॉल्स हो गया। आगे बढ़ते हैं 2.6। फिर उसके बाद यहाँ पर ग्रुपिंग सेलेक्टर का प्रयोग भिन्न स्टाइल परिभाषाओं के साथ सभी तत्वों का चयन करने के लिए किया जाता है। तो इसका क्वेश्चन इंग्लिश में पढ़ते हैं। The grouping selector is use to select all the element with the different style definition. यानी कि क्वेश्चन ये कह रहा है कि ग्रुपिंग सेलेक्टर जब आप यूज करते हैं तो क्या वहां पर उसमें जितने भी एलिमेंट दिए गए होंगे सारे सेलेक्ट हो जाएंगे? हाँ, यहाँ तक तो ठीक है, सारे सेलेक्ट हो जाएंगे। फिर आगे बताया गया कि with the different style definition, यानी कि क्या हम ग्रुपिंग सेलेक्टर का यूज करके अलग अलग टैग पर अलग अलग स्टाइल दे सकते हैं? तो नहीं, ये फॉल्स हो जाएगा। क्यों? क्योंकि ग्रुपिंग सेलेक्टर क्या होता है आपको पता है। जैसे हमने क्या किया कि पैराग्राफ कॉमा एच वन, ठीक है, हमने क्या किया एच वन कॉमा, और इसी तरह से एल आई के लिए या किसी भी टैग के लिए हमने क्या कर दिया, ब्लॉक ऑफ कोड लिख दिया, प्रॉपर्टी और वैल्यू। तो यहाँ पर इसमें हमने जो भी प्रॉपर्टी एंड वैल्यू लिखी है, तो ये पहली चीज़, तो ये, ये कौन सा एलिमेंट हो जाएगा, यानी ये कौन सा सेलेक्टर हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा ग्रुपिंग सेलेक्टर। ये क्या होगा, ग्रुपिंग सेलेक्टर माना जाएगा। और इसमें क्या होगा कि जो भी हमने प्रॉपर्टी वैल्यू लिखी है वो सारी की सारी पैराग्राफ, हेडिंग एंड एल आई तीनों पर अप्लाई होंगी, यानी कि हम अलग अलग नहीं कर सकते। अलग अलग करना है तो फिर पी के लिए अलग, एच वन के लिए अलग और एल आई के लिए अलग बनाओ, ठीक है। तो वही चीज़ है, तो यहाँ पर ये फॉल्स हो जाएगा क्योंकि ग्रुपिंग सेलेक्टर में हम डिफरेंट स्टाइल जो है वो डिफाइन नहीं कर सकते। आईडी सेलेक्टर एक विशिष्ट एलिमेंट का चयन करने के लिए एक एचटीएमएल एलिमेंट की आईडी विशेषताओं का चयन करता है। तो ये सही है क्योंकि आईडी सेलेक्टर जो होता है वो आईडी के अकॉर्डिंग काम करता है, जिसका आपने वो आईडी रखा होगा उसी एलिमेंट को सिर्फ सेलेक्ट करेगा। फिर उसके बाद अगला question 2.8, inline CSS is use to apply CSS on multiple lines और एलिमेंट, यानी कि क्या इनलाइन सीएसएस का यूज करके हम multiple lines and multiple element के ऊपर उसको अप्लाई कर सकते हैं? तो नहीं, ये फॉल्स हो जाएगा क्योंकि यहाँ पर देखिए क्वेश्चन जो है किस सेंस में पूछा जा रहा है, ये चीज़ आपको ध्यान देनी है। यहाँ पर पूछा रहा है कि इनलाइन सीएसएस को हम multiple line and multiple element पर यूज कर सकते हैं, तो वैसे तो नॉर्मली हम यूज कर सकते हैं, जैसे हमने 10 पैराग्राफ लिखे और दसों पैराग्राफ का कलर रेड करना है तो इनलाइन सीएसएस यूज करेंगे तो दसों पैराग्राफ पर हमें वो चीज़ इनलाइन सीएसएस लिखनी होगी, ठीक है। लेकिन क्या हम एक ही पैराग्राफ पर सेट करें और सभी पर हो सकता है? नहीं, ये इनलाइन सीएसएस की वजह से नहीं हो सकता, ये आप इंटरनल या फिर एक्सटर्नल से कर सकते हैं क्लास बना करके, ठीक है, लेकिन इनलाइन सीएसएस से नहीं होगा। क्वेश्चन इस सेंस में यहाँ पर पूछ रहा है तो ये फॉल्स हो जाएगा। फिर उसके बाद यहाँ पर पूछ रहा है कि the internal style sheet is use to add multiple Style for more than one document, यानी कि क्या हम इंटरनल स्टाइल सीट का यूज करके, यानी इंटरनल सीएसएस का यूज करके मोर देन वन डॉक्यूमेंट, यानी कि क्या हम एक से ज़्यादा डॉक्यूमेंट पर उसको अप्लाई कर सकते हैं, तो नहीं, ये भी फॉल्स हो जाएगा। यहाँ पर ये भी फॉल्स है, ये भी फॉल्स है, क्योंकि हम इनलाइन सीएसएस का यूज मल्टीपल लाइन्स पर नहीं कर सकते और इंटरनल स्टाइल सीट यानी जो इंटरनल सीएसएस होती है इसका यूज आप दूसरे डॉक्यूमेंट में नहीं कर सकते, जिसमें लिखा है हेड सेक्शन में उसी में यूज कर सकते हैं, तो ये भी फॉल्स हो जाएगा। फिर उसके बाद यहाँ पर तीसरा जो क्वेश्चन है, फिर उसके बाद यहाँ पर जो अगला क्वेश्चन 2.10 लास्ट क्वेश्चन है ट्रू फॉल्स का, तो इसमें यहाँ पर एक्सटर्नल स्टाइल शीट के बारे में पूछा गया है, क्या हम एक्सटर्नल स्टाइल शीट में जो भी हम कोडिंग करते हैं और उसको सभी डॉक्यूमेंट के साथ अपने जोड़ते हैं, तो अगर हम एक्सटर्नल स्टाइल शीट में कोई भी चेंजेस करते हैं तो क्या जितने भी वेब पेजेस सारे पर चेंजेस हो जाएंगे? तो बिल्कुल हो जाएंगे, क्योंकि हम एक्सटर्नल स्टाइल शीट आपकी एक ही होती है तो सभी में चेंजेस हो जाएंगे। तो ये भी आपको पता होगा, यहाँ पर ये हो जाएगा ट्रू, ठीक है, ये आपके फॉल्स हो जाएंगे। यहाँ पर हमने बता दिया, आप साथ ही साथ नोट करते चलें कौन सा ट्रू है कौन सा फॉल्स है। आगे बढ़ते हैं, उसके बाद यहाँ पर बात करते हैं मैच द फॉलोइंग की। तो यहाँ पर पहला है एच वन से एच सिक्स, तो आपको पता चल गया होगा क्या है ये, ये हेडिंग्स हैं। फिर उसके बाद external JavaScript file, external JavaScript file, तो यहाँ पर इसका आंसर जेएस एक्सटेंशन हो सकता है, बाकी ये हो सकता है किसी दूसरे का भी हो। तो यहाँ पर ऐसे हमें आंसर नहीं लगाना होता, पहले एक बार पूरा अच्छे से पढ़ लेना होता है, फिर उसके बाद फिलहाल यहाँ पर तब तक के लिए मान लेते हैं external JavaScript file dot J S extension हो जाएगा। एच टी टी पी यहाँ पर आपको पता है ये हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल हो जाएगा। JavaScript single line comment double forward slash से लगाया जाता है, आपको पता है, ठीक है, डबल फॉरवर्ड स्लैश से सिंगल लाइन कमेंट दे सकते हैं। सी एस एस, तो सी एस एस यहाँ पर कैस्केडिंग स्टाइल शीट हो जाएगा, ठीक है, ये पांच हो गए। फिर उसके बाद JavaScript variable, JavaScript variable local variable and global variable हो जाएगा, ठीक है। और फिर जावास्क्रिप्ट ग्लोबल वेरिएबल क्या होता है, तो यहाँ पर आगे बढ़ते हैं, देखते हैं जावास्क्रिप्ट ग्लोबल वेरिएबल का ऑप्शन कौन सा दिया गया है, ये डिलीट कर देते हैं। जावास्क्रिप्ट ग्लोबल वेरिएबल जो है ये फंक्शन के बाहर जो है वो डिक्लेयर किए जाते हैं, ठीक है, तो ये आपके ग्लोबल वेरिएबल माने जाते हैं। एक्सएमएल क्या है, तो ये आपको पता चल गया होगा, एक्सटेंसिबल मार्कअप लैंग्वेज। जावास्क्रिप्ट क्या है, डायनेमिक टाइप लैंग्वेज है। एंड जावास्क्रिप्ट स्विच स्टेटमेंट क्या है, तो यहाँ पर आपका एच हो जाएगा। मल्टीपल एक्सप्रेशन से एक कोड निष्पादित करना, यानी कि हम एक कोड लिख देते हैं और उसके बाद हम उसकी मल्टीपल एक्सप्रेशन लिख सकते हैं कि जिसका जो एक्सप्रेशन मैच हो वो एक्सप्रेशन रन होनी चाहिए, तो वो हम स्विच स्टेटमेंट से कर सकते हैं, स्विच और कैश स्टेटमेंट से। तो यहाँ पर हमने सारे आंसर बता दिए, आगे बढ़ते हैं। उसके बाद यहाँ पर ये आपका इंग्लिश वर्जन है। फिर उसके बाद यहाँ पर फिल इन द ब्लैंक, तो फिल इन द ब्लैंक में यहाँ पर देखते हैं, इसको थोड़ा जूम माइनस कर लेते हैं, फिर उसके बाद सॉल्व करते हैं। चलिए यहाँ पर इसको इंग्लिश वर्जन में सॉल्व करते हैं, तो नीचे बढ़ते हैं, जरूरत पड़ेगी तो हिंदी में आ जाएंगे वापस। तो यहाँ पर tag create a number order list, ठीक है, यानी कि ऑर्डर लिस्ट क्रिएट करने के लिए आपको पता है OL, यहाँ पर OL tag create a number order list, यानी कि 1 2 3 में जो है OL अपना काम करता है, ये आपको अच्छे से पता है। फिर उसके बाद T R T D T H ये किससे रिलेटेड है, यानी ये किसके अंतर्गत आते हैं, तो आपको पता है ये टेबल हो जाएगा इसका, ठीक है। फिर the Text inside text area tag work like input हो जाएगा, ठीक है। इनपुट इसलिए होगा क्योंकि टेक्स्ट एरिया क्या होती है आपको पता है। टेक्स्ट एरिया हमें एक वेबसाइट में एक बॉक्स मिलता है, उसके अंदर हम कोई भी मैसेज टाइप कर सकते हैं, तो वो किस तरह से ट्रीट होता है, वो एज अ इनपुट ट्रीट होता है। जो भी यहाँ पर आप टाइप करेंगे, फॉर्म सबमिट करेंगे तो वो सारा कुछ सबमिट हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा, एम हो जाएगा इनपुट। फिर उसके बाद base tag is design to appear only between, तो ये हो जाएगा हेड, ठीक है। जो बेस टैग है वो हेड सेक्शन में दिखाई देता है, ठीक है। हम लगा इसको बॉडी में भी सकते हैं, लेकिन ये हेड के लिए स्पेशली बनाया गया है क्योंकि बेस का जो मतलब आप इसमें जो भी यूआरएल देते हैं उसको कोई सिर्फ बेस बनाता है, ठीक है, वो हेड में ही ज़्यादातर रखा जाता है, तो इसका आंसर हेड होगा। In H T M L we have six, ठीक है, यहाँ पर इसका आंसर हो जाएगा सिक्स। एच टी एम एल में हम सिक्स हेडिंग होती हैं, ठीक है, सिक्स यानी कि एच वन से लेकर के एच सिक्स तक, यानी टोटल छः हेडिंग होती हैं। तो यहाँ पर इसका आंसर सिक्स होगा, आप इसको पढ़ लें, ठीक है, काफ़ी ईजी क्वेश्चन है। फिर आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर क्वेश्चन आगे जो है ये थोड़ा सा टफ है, तो इनको देखते हैं। यहाँ पर question number four point six, a part of graphic that is not include in another hot zone is considered to be part of, ठीक है। तो यहाँ पर ये देखिए क्वेश्चन रिपीट हो रहा है आई थिंक, और यहाँ पर गलत भी है, यहाँ पर कभी कभी क्वेश्चन गलत भी हो जाते हैं। तो देखिए कैसे यहाँ पर 4.6 वाला जो क्वेश्चन है जो कि यहाँ पर आपको मिल रहा है इसमें फिल इन द ब्लैंक में, यही सेम क्वेश्चन यहाँ पर आपको एमसीक्यूज में इसके पार्ट वन में था। यहाँ पर आपको दिखाते हैं, देखिए पार्ट वन में ये रहा क्वेश्चन एनी पार्ट ऑफ, ठीक है, ये वाला जो क्वेश्चन है तो इसका आंसर तो यहाँ पर सही है, ये डिफॉल्ट हो जाएगा, ठीक है, ये यहाँ पर प्रॉपर सही है। लेकिन अगर हम बात करें यहाँ पर फिल इन द ब्लैंक में, तो ये वाला जो क्वेश्चन है इसका यहाँ पर कोई भी आंसर यहाँ पर नहीं दिया गया है, इसमें डिफॉल्ट या डिफॉल्ट से मिलता जुलता इसमें कोई भी ऐसा ऑप्शन नहीं है, ठीक है, इसमें ऐसा कोई मिलता जुलता ऑप्शन नहीं है जो वहाँ पर फिल कर दिया जाए और वो क्वेश्चन सही हो जाए। तो कभी कभार ऐसा भी हो सकता है, ठीक है। ये हमारे अकॉर्डिंग यहाँ पर क्वेश्चन जो है डुप्लीकेट हो गया, गलती से कॉपी पेस्ट हो गया होगा, ठीक है, और डिफॉल्ट ऑप्शन वहाँ नहीं होगा, ठीक है। तो आई थिंक समझ में आ गया होगा। इस तरह से अगर क्वेश्चन एग्जाम में बाई चांस आते हैं तो एक नंबर आपको मिल जाता है, ठीक है। आप इसको सॉल्व करें ना करें, यहाँ पर एक नंबर आपको प्रोवाइड कर दिया जाता है अगर उनको लगेगा कि हाँ पेपर गलत हो गया है। अब गलत हो गया तो हो गया, ठीक है। फिर उसके बाद अगला क्वेश्चन है the tag which allow you to rest other H T M L tag within the description, यानी यहाँ पर पूछ रहा है कि एच टी एम एल में ऐसा कौन सा टैग है जो किसी दूसरे टैग के बाद में लगा करके आप उससे डिस्क्रिप्शन जो है उसके जो भी आपने टैग लगाया होगा, जैसे हमने पैराग्राफ लगाया और पैराग्राफ में पैराग्राफ लिखा है और पैराग्राफ की भी कोई अगर हमें डिस्क्रिप्शन देना है उसके बारे में, यानी कैप्शन टाइप से, तो इसका जो टैग होगा वो आपका कैप्शन हो जाएगा। आपने कैप्शन हमने जो है पढ़ाया भी है, तो ये जो कैप्शन यहाँ पर है ये वाला आपका इसमें आंसर हो जाएगा जे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और उसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं, question number 4.8, the word document node, node list, element node, यानी कि ये सब क्या है, ठीक है। तो ये यहाँ पर ये सारे जो हैं ये आपके इंटरफेजेस हैं, यहाँ पर इसका आंसर हो जाएगा इंटरफेजेस, ठीक है। आप इसको पढ़ लें, यहाँ पर इसका आंसर इंटरफेजेस है क्योंकि यही मिलता जुलता है जो कि इसमें सटीक बैठ रहा है। फिर उसके बाद आगे बढ़ते हैं, डीटीडी क्या है, तो ये आउट डज टाइप डॉक्यूमेंट का निर्माण करता है जो कि एक्सएमएल से रिलेटेड है, एक्सएमएल, ठीक है, आउट डज टाइप। अभी एक्सएमएल से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन आंसर हम देखेंगे जो कि डिस्क्रिप्टिव होंगे। फिर उसके बाद the M I M E text file is saved with, तो यहाँ पर इसका आंसर हो जाएगा एच टी एम एल एक्सटेंशन। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये आपको आउट डज टाइप मिल जाएगा और यहाँ पर ये एच टी एम एल एक्सटेंशन जो कि लास्ट में आएगा आपका, ठीक है, एम आई एम ई के लिए। और आपका जो आउट डज टाइप है ये आपका आएगा डी टी डी के लिए, ठीक है।
तो यहाँ पर पार्ट वन आपका पूरा कंप्लीट हो चुका है। अब बात करते हैं पार्ट टू की। तो यहाँ पर पार्ट टू में जितने भी क्वेश्चन दिए गए हैं descriptive question, इन सभी descriptive question का जो आंसर है वो यहाँ पर हमने गेस पेपर में प्रोवाइड कर दिया है। गेस पेपर यानी कि जिसको अभी हमने डाउनलोड किया था, आपको बताया भी था कहाँ से डाउनलोड करना है, ठीक है, वीडियो को स्टार्टिंग में। तो यही आपको पीडीएफ डाउनलोड करनी है और इस पीडीएफ में आपको ट्वेंटी क्वेश्चन मिलेंगे, बीस पेज की पीडीएफ है। यहाँ पर आपको टोटल ट्वेंटी क्वेश्चन मिलेंगे और इन्हीं क्वेश्चन के बीच में, ठीक है, सीरियल वाइज नहीं है, इन्हीं क्वेश्चन के बीच में आपको मिल जाएगा जो आपका यहाँ पर एम टू आर फाइव का जो पार्ट टू के आंसर है ये आपको इसी में मिल जाएंगे, ठीक है। और साथ ही साथ कुछ और भी एक्स्ट्रा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हमने प्रोवाइड कर दिए हैं, ठीक है। तो ये सारा कुछ आप कंप्लीट कर लें और ये इससे आप जो है एम टू आर फाइव में पूरा जो है आप मान के चलिए अस्सी से नब्बे परसेंट के आसपास इसी टॉपिक से रिलेटेड टॉपिक पूछे जाएंगे। कहने का मतलब ये है कि अब जैसे क्वेश्चन है वेबसाइट क्या है और या कितने प्रकार की होती है, तो कोई ज़रूरी नहीं कि यही क्वेश्चन आए, लेकिन अगर आपका ये क्लियर है कि वेबसाइट क्या है और या कितने प्रकार की होती है तो हो सकता है सिर्फ इतना ही पूछ लें कि डायनेमिक टाइप की वेबसाइट क्या होती है। तो अगर ये चीज़ क्लियर है, यानी ये पूरा क्वेश्चन आपका क्लियर है, तो डायनेमिक वाला आप आराम से कर पाएंगे। या स्टैटिक एंड डायनेमिक के बीच में डिफरेंस पूछ लें, तो ये इस तरह से मतलब चीज़ें पूछी जा सकती हैं। तो हमने ये बताया कि एज इट इज़ क्वेश्चन तो नहीं आएगा, लेकिन अगर आपके ये सारे क्वेश्चन यहाँ पर क्लियर कर लेते हैं तो आप जो है अस्सी से नब्बे परसेंट मार्क्स जो है वो ला सकते हैं। क्योंकि ऑब्जेक्टिव अगर आपके सब्जेक्टिव क्लियर है, टॉपिक क्लियर है, तो आप ऑब्जेक्टिव तो आराम से सॉल्व कर लेंगे। इसलिए हमने ऑब्जेक्टिव पर ज़्यादा ध्यान नहीं दिया, हमने यहाँ पर मेन सब्जेक्टिव यहाँ पर जितने भी चैप्टर आपके हैं एम टू आर फाइव में सभी चैप्टर्स यहाँ पर हमने दो दो तीन तीन क्वेश्चन लिए हैं और ये पीडीएफ हमने ऑनलाइन जो है वेबसाइट पर डाल दी है, ठीक है। आप वहाँ से जाके डाउनलोड कर लें और सारे क्वेश्चन यहाँ पर आराम से पढ़ें आप। एग्जाम के लिए अभी लगभग पाँच से छः दिन का टाइम है। और देखिए एग्जाम में कुछ इस तरह से भी क्वेश्चन आ जाते हैं, मतलब वहाँ पर प्रैक्टिकल बेस्ड पर write H T M L code to generate the following output, यानी कि इस तरह से क्वेश्चन होगा, आउटपुट इस तरह से होगा, इसका कोड आपको लिखना होगा। तो यहाँ पर आपको कोड भी लिखना है, इसकी भी आप प्रैक्टिस कर लें, ठीक है। आप देखिए नॉर्मली क्या होता है कि हम कोड जो है वो नोट पैड में या मतलब किसी कोड एडिटर में कंप्यूटर पर लिखते हैं, तो वहाँ पर तो चीज़ें हमको अच्छे से बनाना आता है। अगर यही आउटपुट आपको कंप्यूटर से देना हो तो दे सकते हैं। वहाँ पर अगर कोई टैग या कोई मिस्टेक हो जाती है तो आपको आउटपुट में पता चल जाता है और फिर लिख देते हैं कि हाँ ये मतलब उसको सही कर देते हैं। लेकिन जब आप कोड को कॉपी में लिखते हैं तो थोड़ा सा ये टफ पड़ जाता है, ठीक है, क्योंकि टैग जो है कहाँ ओपन करना है कहाँ क्लोज करना है, ये सारी चीज़ें आपको ध्यान रखनी होती हैं। तो आप कम से कम जो है वो तीन से चार, ठीक है, तीन से चार क्वेश्चन इस तरह से भी क्लियर कर लें, ताकि अगर कभी आ जाए वहाँ पर क्वेश्चन में, जैसे इस तरह से भी आ सकता है। यहाँ पर हमने एक और टाइप का दे दिया है, ठीक है। तो यहाँ पर ये आप कर सकते हैं, बहुत छोटे छोटी चीज़ें हैं, लेकिन यहाँ पर हमने दे दी हैं ताकि आप इसको करें, वरना आप करेंगे नहीं, ठीक है। फिर उसके बाद अगला यहाँ पर है टेबल से रिलेटेड, यहाँ पर आउटपुट दिया गया है कि इस तरह से आपको टेबल बनानी है। तो यहाँ पर देखिए टेबल अगर बनाने को आ जाती है और कलरफुल तो नहीं आएगी, लेकिन कलर आ जाता है तो कोई ज़रूरी नहीं कि एग्जैक्ट कलर आपको देना है, ठीक है, क्योंकि एग्जैक्ट इस कलर का नेम, नेम क्या होगा या इसका हेक्साडेसिमल कोड क्या होगा ये ऐसे नहीं पता कर सकते, ठीक है। तो यहाँ पर आप इसके लिए कोई भी कलर यूज कर सकते हैं। फिलहाल यहाँ पर तो आउटपुट है तो यहाँ पर हमने एज इट इज़ कलर दे दिया है। फिर उसके बाद यहाँ पर मार्क्यू, तो यहाँ पर मार्क्यू को थोड़ा सा समझा देते हैं। मार्क्यू टैग जो है ये पूछा गया था और यहाँ पर फॉर्म, तो यहाँ पर फॉर्म के बारे में तो आपको पता है, ये सारा कुछ आप अच्छे से रीड करें। मार्क्यू टैग के बारे में यहाँ पर थोड़ा समझा देते हैं क्या है, क्योंकि ये हमने पढ़ाया नहीं था।
तो यहाँ पर ये मार्क्यू टैग आपका है, ठीक है। मार्क्यू टैग में क्या होता है, आपने देखा होगा कई सारी वेबसाइट पर इस तरह से चीज़ें चलती रहती हैं। तो यहाँ पर ये अपना स्क्रॉल हो रहा है ऊपर टॉप टू बॉटम, ठीक है, यानी कि नीचे से ऊपर की तरफ ये स्क्रॉल हो रहा है। तो ये हो कैसे रहा है, तो इसका कोड आपको दिखा देते हैं, थोड़ा समझा देते हैं कैसे काम करता है। तो यहाँ पर देखिए ये मार्क्यू टैग है, ठीक है। यहाँ पर बॉडी में हमने कलर दे दिया, आपको पता है, एक हेडिंग दे दिया, अलाइन सेंटर कर दिया, हो गया। यहाँ से आपका ये इतना मेन कोड है, ठीक है। तो मार्क्यू एक टैग होता है जिससे टेक्स्ट या इमेज हम किसी भी चीज़ को स्क्रॉल करा सकते हैं। कैसे, तो देखिए यहाँ पर आपको मार्क्यू टैग ओपन करना है और क्लोज करना है। बीच में आप हेडिंग लिखें, पैराग्राफ लिखें, टेक्स्ट लिखें, इसमें आप इमेज भी इंसर्ट कर सकते हैं एज इट इज, जैसे नॉर्मली इमेज इंसर्ट करते हैं उस तरह से आप इमेज इंसर्ट करें। लेकिन अगर वो मार्क्यू टैग के अंदर होगा, ठीक है, मार्क्यू टैग के अंदर होगा तो वहाँ पर वो इमेज भी स्क्रॉल होगी जिस तरह से टेक्स्ट स्क्रॉल होता है, ठीक है। तो आपको पता चल गया होगा। तो बहुत ही सिंपल है। यहाँ पर इसके कुछ एट्रीब्यूट हैं, जैसे बैकग्राउंड कलर तो हमने दे दिया है, बस ये ठीक है। फिर यहाँ पर डायरेक्शन, ठीक है, डायरेक्शन यानी कि आप इसमें अप, ठीक है, अप रख सकते हैं, डाउन रख सकते हैं, लेफ्ट रख सकते हैं और राइट रख सकते हैं। बाय डिफॉल्ट जो होती है वो लेफ्ट तो होती ही है। आप up, right and left and down, ये चार डायरेक्शन आप रख सकते हैं। अभी हम चेंज करके आपको बताएंगे। स्क्रॉल अमाउंट यहाँ पर हमने 5 दिया है। स्क्रॉल अमाउंट का मतलब होता है वो जो आपका टेक्स्ट स्क्रॉल हो रहा है वो कितनी स्पीड से स्क्रॉल हो उसके लिए होता है। तो यहाँ पर आप 5 रखेंगे या मान लेते हैं अगर 50 कर दिया तो बहुत तेज़ी से स्क्रॉल होगा, और अगर जितना कम रखेंगे वो उतना स्लो स्क्रॉल होगा। फिर यहाँ पर इसकी विथ और हाइट आप दे सकते हैं। विथ हाइट हमने जो दी है, ये जो आप यहाँ पर देख रहे हैं मार्क्यू टैग में ये कलर आ रहा है, जितना ये विथ और हाइट हमने सेट की है। आप जितनी देना चाहें दे सकते हैं, और अगर नहीं देंगे तो फिर वो बहुत हल्की लेगा, ठीक है, ऑटोमेटिक बाय डिफॉल्ट ले लेगा। फिर यहाँ पर हमने एक एच वन और एक एच टू डाल दिया। आप चाहें तो इसमें पैराग्राफ, इमेज कुछ भी डाल सकते हैं। इसमें आप लिस्ट लगवा लिस्ट रख सकते हैं, फॉर्म टैग पूरा रख सकते हैं, कुछ भी। कुल मिला के मार्क्यू टैग के अंदर जो भी होगा वो स्क्रॉल होगा, और डायरेक्शन जो यहाँ पर आप सेट करेंगे, स्क्रॉल अमाउंट जो यहाँ पर सेट करेंगे। देखिए यहाँ पर हम अभी कर देते हैं लेफ्ट कर देते हैं, ठीक है। यहाँ पर हमने कर दिया लेफ्ट, डायरेक्शन क्या कर दी लेफ्ट, और इसे सेव करते हैं और चलते हैं, रिफ्रेश करेंगे तो आप देखेंगे कि ये लेफ्ट टू राइट इस तरह से स्क्रॉल होगा, ठीक है। लेफ्ट टू राइट यहीं से स्क्रॉल हो रहा है, बिल्कुल एग्जैक्टली वहाँ से क्यों नहीं आ रहा, तो ऐसा इसलिए क्योंकि हमने मार्क्यू का जो विथ और हाइट है वो हमने सेट कर दिया है। विथ है 800 पिक्सल रखा है। अगर इसकी विथ हम हटा देते हैं, देखिए यहाँ पर इसकी विथ हमने डिलीट कर दी, यानी विथ हमने रखा ही नहीं, तो बाय डिफॉल्ट ये पूरा पेज कवर करेगा। देखिए हम रिफ्रेश करते हैं तो बाय डिफॉल्ट पूरा पेज कवर करेगा, तो ये इस तरह से काम करेगा। तो आपको समझ आ गया होगा। यहाँ पर आप direction left right top bottom कुछ भी रख सकते हैं। टॉप बॉटम के लिए अप और डाउन होता है, ध्यान रखना, टॉप बॉटम नहीं लिखना है। स्क्रॉल अमाउंट यहाँ पर जैसे स्क्रॉल अमाउंट अभी 5 है, इसका हम कर देते हैं 20, इसका स्क्रॉल अमाउंट 20 और सेव करते हैं, डायरेक्शन लेफ्ट है। चलते हैं, रिफ्रेश करेंगे तो आप देखेंगे कितनी स्पीड से ये स्क्रॉल होने लगा। और इसी तरह से यहाँ पर आप डायरेक्शन स्क्रॉल अमाउंट चेंज कर सकते हैं। बाकी इसमें कोई ऐसा चीज़ नहीं है जो नया हो। यहाँ पर जितनी भी चीज़ें आपको सब कुछ पता चल गया होगा। सिर्फ मार्क्यू टैग के बारे में हमने नहीं बताया था, वो हमने बता दिया और इसका कोड भी हमने प्रोवाइड कर दिया है उसी में, ठीक है। तो यहाँ पर अभी तक मैंने जो है O level M two R five का पूरा सिलेबस कंप्लीट करवा दिया, सारे नोट्स प्रोवाइड कर दिए, प्रीवियस ईयर का जो एग्जाम पेपर था वो भी हमने कंप्लीट करवा दिया है और कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी आपको हमने प्रोवाइड कर दिए हैं। तो सारी चीज़ें आप कंप्लीट करें और अपना एग्जाम दें। बेस्ट ऑफ लक, मिलते हैं अगली वीडियो में। Okay, so thanks for watching this video.